गुट मॉर्निंग चिल्डरेन, अगर यू, वेलकम बेक इन योर हिंदी ओनलाइन क्लास, डियर चिल्डरेन, मुझे पूरी उम्मीद है, आपने चुट्टियों में अपना होमवर्क कम्प्लीट कर लिया होगा, और बहुत अच्छे से चुट्टियां भी अपनी इंजॉय की होगी, ओके, अब हम अपना क्लास का वर्क स्जुरू करते हैं, ठीक है, रिटें वर्क स्जुरू करने से पहले हम एक वार करेंगे, चलिये हम अपनी बुक से पहले रिडिंग करेंगे, यह आपकी बूख है ना अक्षर ग्यान है ना इसमें से हम पहले रेडिंग करेंगे उसके बाद हम रेट अनवाग शुरू करेंगे चले आसे अनार बड़े आसे आम इसे इमली बड़े इसे एक उसे उल्लू बड़े उसे उन ओन भी होती है यह ओन है ना और ओन भी ठीक है आपकी बुख में ओन की भी पिक्चर दे रखी है ओन की भी दे रखी है री से रिशी एसे एक तारा भी होता है एसे एड़ी भी होती है एक भी होता है आप मैथ में बन लिखते हैं ना हिंदी में एक होता है अई से एनक ओ से ओखली अउसे औरत अंग से अंगूर अहा खाली बाकी का हमवर आपको बाद में कराएंगे पहले हम अहा खाली तक लिखना सीखेंगे और पढ़ना भी सीखेंगे सारे अक्ष्णों की हमें अच्छे से पहचान होनी चाहिए न तो हम अब रिवीजन वाक शुरू करते हैं लिखना शुरू करते हैं ओके चला यह देखे यहा हमने डेट लिख दी 5, 7, 21 यहा हम लिखेंगे C, W Classwork ओके चली अब शुरू करते हैं आसे अनार बड़े आसे आम E से इमली बड़ी से एक उसे उल्लू बड़े उसे ओन री से रिशी A से एड़ी आईसे अनक यह इतना तो हमने आपको पहले भी बर करा दिया है ना अब आज हम आपको उसे ओखली लिखना सिखाएंगे यह उसे ओखली की पिक्चर है ना यह देखें उसे ओखली लिखना सिखाएंगे ठीक है देखें पहले हम ऐसे लिखेंगे ओके अब यह देखें बहुत आसाने लिखना अब हम यहाँ पे आसे आम लिखेंगे और यह उपर लाइन खीचेंगे अंदर लाइन के अंदर ऐसे यह आपकी नोट बुक है ना उसमें देखें इस लाइन के और इस लाइन के बीच में हम ऐसे लाइन खीचके और इधर यह गोल गुमा देखेंगे ठीक है? यह देखिए ओके? यह देखिए ओसे ओखली ओसे ओखली ओसे ओखली देखिए कितना आसान है न? ओसे ओखली ओसे ओखली ओसे ओखली ओसे ओखली ओके? इसी का हमें नेक्स्ट पेज़ पर होम वर्क करना है यह यह वाला वर्क हमें इस वाले पेज़ पर होम वर्क करना है ओके? अराम अराम से अच्छे अच्छे से सुन्दर सुन्दर लिखिएगा ठीक है? बाइ बाइ वे नाइस डे